हेलो हेव्डिवान आज आपकरांगे लेख रचना खोन दान यानी की ब्लड टोनीशन खोन दान दा मतलब है दुजिया दी जान बचाउन ले अपना खोन दान करना पार्ति संस्क्रीते वेच दान देन दी रसम प्राचीन काल तो ही चली आ रही है कोई तान दान करदा है कोई पुक्यान बोजन दिन दा है कोई मंदर वे चड़ावा चड़ोंदा है पर खोन दान एना सब दान दो उपर है आज भी पारत विच खोन दान बहुत मशूर नहीं है अज देव विज्ञानक जुग अत्याधनक युग विच्वी बहुत सारे लोग खून दान नहीं करदे हन। इस दमुख कारण खून दान प्रती लोका दे अज्ञानता है। अजे आपना कुछ खून दान करके दुज्यानु जीवन दी सकदे हन। इस दान दे अग्गे बाक कि सारे दान पिक के पैल जान दे हन। अजोके मनुख दा जीवन बहुत गतीशील है। हर कोई हर रोज कोई न कोई हाथसा बापरदा रहनदा है। कैंसर, डेंगू, ड्रॉपसी, हैपिटाइटस, आधी कई ब्यानक पिमार्या पैदा हो जान दिया हन। एहना हाथसयां अत ठाकिता जा सकदा है। समय सेर खून ना मिलन दे कारन कई लोग अपनी जान गवा बैठ दे हन। अते इस दा सबत वड़ा कारन खून दान प्रती साधी अज्यानता है। खून दान दिवीदी बहुत सरल अते बिलकुल सुरक्षित है। खून दान दे नियमा दी शक्ती नाल पालना किती जान दी है। इस लेशानू अपना खून दान करन तो डरन दी लोड नहीं है। पॉजटिव ग्रुप स्मूध ये मुकाबले नेगेटिव स्मूधी गिंती बहुत कट है। अते इहें लबना मुश्किल है। होना सब तो एहम सवाल एह है कि सड्डे बिच्चो कौन खून दान कर सकता है। ओ व्यक्ति जो तंद्रोस्त है अते जिस ने उमर 18 साल तो 60 साल तक है। जिस व्यक्ति नो कोई कंबीर पिमारी नहीं है, हर व्यक्ति तीन महिने वाद विही द्वारा खून दान कर सकता है। अते जिस ने 24 कंटे पहला शराव नहीं पित्ती है। एक बार विच 200 ml तो 300 ml तक खून दान कित्ता जा सकता है। खून दान करन विच सिर्फ 5 तो 10 मिंट लग दे हन। इस लहिसान नो खून दान करना चाहिदा है। ता जो असी खून दान करके मनुखदा दी सेवा कर सकी है। एस अड़ा सब तो बड़ा फर्ज होना चाहिदा है। ए बहुत मैद्वपूरन अते कीमती है। इस लहिसान नो सार्या नो नियमा दी पालन कर दे हुए खून दान करना चाहिदा है। Thank you very much everyone. Have a nice day. Bye-bye.